अब आईए हम बात करते हैं तिम राश्ची मीन की तो जो मीन राश्ची के जातक है उनके लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है इस सारी बात है जह हम आपको बताएंगे भूम इभवन खरिदने का योग बन रहा है कि ने बनने इस पर भी बात करेंगे और जो बहुत दिन से आपका ड्रिंग प्रोजेक्ट है गाड़ी खरिदना वह कर सकते हैं नहीं उसके भी बारें बताएंगे घर बनाने का योग बन रहा है कि नहीं बन रहा है उस पर भी बात करेंगे परिबारी किस्तिति क्या रहेगी दामपत्य जीवन कैसा रहेगा उस प पर भी हम आपसे चर्चा करेंगे नौकरी किस फिल्ड में करेंगे इस पर भी बात करेंगे और आज आप विदेश यात्रा जाने वाले हैं उसका क्या होगा और आज आपको मेडिकल फिल्ड में क्या क्या करेंगे और अध्यात्मिक प्रगति क्या होना है इस पर भी आज हम से चर्चा करेंगे आपके भाईयों के प्रताब की क्या रहेगा भाईयों का क्या सहयोग करेंगे माता से आपको क्या सुख मिलने वाला है माता का कैसे आशिरवात पराप्त होगा उस पर भी बात करेंगे और अपने अपने सुभाव को कैसे परवर्दित करें जिससे आपको स तिम्राशी मीन की तो जो मीन राशी की जातक हैं उनके लिए आज का कालखंड बहुत महातपूर्ण है आज आपकी यह सपद परतिष्टा में ब्रतिष्टा में ब्रति होगी रोग और सत्रू परास्त होंगे माता-पिता का सुख मिलेगा जदि आप नौकरी के च्छत्र में क कोई परतिष्टा की परक्षा दिया है तो उसमें आज आपको सफलता मिलेगी दूर देश की यात्रा से थोड़ामन ब्याथित हो सकता ध्यात्मिक यात्रा भी हो सकती है तिर्था तिर्था नित्यादी होने की संभौना बन रही है माता-पिता का सुख मिलेगा जो भी आप प्लानिंग कर रहे हैं भूमी भूवन खरिदने के लिए तो यह समय बहुत ही उचित है इसमें आपको भूमी भूवन से लाब मिलेगा खरिदे ता आपके लिए अच्छा रहेगा रियल इस्टेट प्रॉपल्टी में अगर पूजी निवेश करते ता आपके लिए संधत्यों के प्रकती वहनों का सुख मिलेगा परिवारिक किस्थाथी को पूर्ण करने में सफल रहेंगे अगर आप किताब लिखना चाहते हैं कहानी लिखनाश उसके लिए आज कर चाहते रिखें लिए वरे शपीर माहत हीरे हैं शव्यर कर्सकते पढ़ाय और उसक्ति है आयात निर्यात का भी योग बन रहा है तेक्निकल एजूकेशन के फिल्ड में आप कुछ बड़ा कर सकते हैं उसकी भी प्रवलसम होना अज आपको सौधानी के अपरतनी है जल्द बाजी में कोई कारे ना करें तो नुकसान हो सकता है आज आपको उपाय क्या करना है आज आप को मंदिर में खिच्डी जरूर खिलावे या बंदरों को केला दें आपके लिए अच्छा रहेगा आपके लिए सुभंक नौव है असुभंक पिला है हरे क्रिष्णा हरे क्रिष्णा